दोस्तो नमस्कार टी-वी के खात्मे के लिए आप स्वास््थ विभाग डाग विभाग की मदद लेगा पहले प्राइबेट कोरियर के जरीए सेंपल कलेक्ट करके टी-वी की जाच के लिए कलेक्शन सेंटर लाज जाते थे लेकिन अब डाग विभाग इस कारी को करेगा और तुरित कती से सेंप्ल कलेक्ट करके रोगियों के सेंप्ल जाच के लिए भीजे जाएंगे इस नई विवस्था के बारे में क्या बोले हैं जिला च्छै रोग अधिकारी डॉक्टर सुधीरगर आईए सुनते हैं उनकी बात इसके लाबा प्रवर अधिक्षक डाग विभाग पीके सिंग क्या बोले हैं इस खबर में उनकी भी बात सुनबाने जा रहे हैं देखिए क्या बोले हैं दोने विभाग के अफसर शिकार ना हो इस आसे का समझोता दो विभागों के बीच में हुआ है जिसमें ये तय किया गया है कि डाग विभाग सेम्पिल कलेक्ट करेबाए इसमें हमारा इंप्लाई हर पीच से संपल को कलेक्ट करेगा पैड़ संपल को और जो स्टेशन समने अडेंटिफाई कर रखे हैं हम बुकिंग के लिए वहां बुकिंग कराएगा उसके बाद हमारे जो सेवाएं हैं जिस तरह से हम टांक का ट्रांस्विशन करते हैं और टांक का वह एनस और भोजीपुरा से सरमस की बढ़ती है और चौधा है मीरगंज मरीजों के जाज की सुर्दा अपना दोटी बल्गम जाज की इसमें कुछ सेंपल हमारे ऐसे होते हैं जो कि जिसमें की एक सीवीनेट मसीन होती है जो कि बरेली में तीन जेगे लगी हुई है मीरगंज में ज बल्गम जाज के पूरे बरेली में वहां से वो सेंपल हम अभी तक कूरियर प्राइवेट कूरियर के माध्य हम से मगाते थे और उसको मगा के इन चार जगह पर पहुचाना होता था सेंपल को वो पैक करके ट्रिपल लेयर पैकिंग होती हो करके हम देते थे लेकिन जो प्र परानी विभाग है और अंदर तक उनके लोग मतलब डाक खाना वगरा रहते हैं तो उनकी सिवदा ली जाए तो एक उत्तरवर्देश लेविल पर किस राज्य सरकार इस तरपर एक M.O.E हुआ है जिसमें की प्रतियक जनपद में हो इसमें जो डाक खाने हैं जो हमारे बल्ग